Hello everyone, welcome to food physiology with Dhwani. आज की हमारी रेसिपी है mutton dal gosht. Mutton dal gosht बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में आधा कप Tuvar daal, 1/4 cup urad dal and 1/4 cup masoor dal लेकर उसे पानी से 2-3 बार अच्छे से वॉश कर लीजिए और 30 मिनट के लिए पानी में सोक करने रख दीजिए। मीनवाइल दो मीडियम साइज़ अनियंस को हमें पतला पतला काट लेना है और साथ में एक बड़े टमाटर को भी हम रफली चॉप कर लेंगे। मैं यहाँ 250 ग्राम्स ऑफ mutton ले रही हूँ, उसी हिसाब से टमाटर और अनियंस की क्वांटिटी रखें। अब एक कुकर में 250 ग्राम्स ऑफ mutton को ले लें। अब उसमें सोक्ड दाल को ऐड करें। उसके साथ साथ 1 ग्लास पानी, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक डालकर कुकर को बंद कर लें और उसमें 5 से 6 सीटी आने दें। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखें। अब एक कढ़ाई में 2 टेबलस्पून ऑयल को गरम कर लें। उसी में सारे खड़े मसाले ऐड करें। जीरा जब भुन जाए तब उसमें सारे अनियंस को डाल दें और उससे पिंक से हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लें। आप देख सकते हैं अनियंस लाइट गोल्डन हो चुके हैं। अब उसमें 2 बड़े चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करें और उसे अच्छे से भून लीजिए। उसे तब तक भूनें जब तक उसकी कच्ची महक चली नहीं जाती। अब उसमें सारे सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, एक बड़ा चम्मच धनिया और जीरे का पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालकर सारे मसाले को अच्छी तरह से भून लें। मसाले को धीमी आंच पर ही भूनें। मसाले जब भुन जाए तो उसमें टमाटर ऐड करें। टमाटर को भी तब तक पकाइए जब तक कि वो पूरी तरह गल नहीं जाते। आप चाहे तो बीच में थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं टमाटर एकदम गल चुके हैं। उसी में mutton और दाल को अब ऐड करेंगे। अब mutton को भी चेक कर लेते हैं कि वो पका है या नहीं। 6 से 7 सीटी हो चुकी है और आप देख सकते हैं mutton और दाल दोनों ही अच्छे से गल चुका है। अब Onion और टमाटर की ग्रेवी में हम इस mutton और दाल को ऐड कर देंगे। Mutton को इसी तरह धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए पकने देंगे जब तक थोड़ा सा पानी रिड्यूस नहीं हो जाता और ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी नहीं हो जाती।
साथ में हम थोड़ा सा धनिया बारीक काट लेंगे। से 20 मिनट हो चुके हैं mutton को धीमी आंच पर पकते हुए। अब उसमें धनिया ऐड करेंगे। अब हमारा mutton dal gosht एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। आप चाहे तो इसे रोटी के साथ या तो फिर राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको mutton dal gosht बनाने का ये तरीका अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.